जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती
मैं हरिशंकर चक्रवर्ती।
अपने channel Bong Kaling food tales में आप सबका स्वागत करते हैं। जैसा कि थंबनेल आपने देख लिया होगा कि आज की हमारी टॉपिक क्या है, हम किस टॉपिक पर बात कर रहे हैं। थंबनेल देख के शायद बहुत सारे लोग मेरे इस बात से सहमत ना हो, लेकिन आज मैं उसी टॉपिक पे बात करने वाली हूँ कि जगन्नाथ मंदिर में श्री राधा जी की उपासना मंदिर में क्यों नहीं होती। देखिए, बहुत सारे कृष्ण मंदिर हैं जहाँ पर भगवान कृष्ण की आराधना होती है, उनके साथ श्री राधा जी की आराधना होती है, ये तो सबको पता है। क्योंकि जहाँ पर भगवान जी को प्रेम का प्रतीक माना गया है, जहाँ जहाँ पर भी भगवान जी को, श्री कृष्ण जी को प्रेम का प्रतीक माना गया है, वहाँ पर उनके साथ उनकी जो आधा होती है वो राधा होती है। लेकिन पुरी में बहुत सारे कृष्ण भक्त ऐसे हैं जिन जिनके लिए पुरी एक प्रमुख धाम है। तो अगर मैं कहूँ कि पुरी में श्री राधा जी की उपासना नहीं होती तो बहुत सारे लोग मेरे इस बात से सहमत नहीं होंगे, लेकिन यह सच है। तब तक राधा जी की कोई भी वहाँ पर पुरी में जगन्नाथ मंदिर में कोई भी उपस्थिति नहीं थी जब तक कि जयदेव जी का श्री गीत गोविंद लिखा नहीं गया था। वो इसलिए क्योंकि जैसा मैंने कहा, जहाँ पर भगवान श्री कृष्ण को प्रेम के प्रतीक के रूप में दर्शाया गया है, जहाँ पर, वहाँ पर उनकी आधा जो होती है वो राधा होती है, और जहाँ पर वो पालनहार के रूप में है वहाँ पर उनकी अर्धांगिनी जो होती है, आधा और अर्धांगिनी दोनों में फ़र्क होता है। वहाँ पर जो अर्धांगिनी होती है वो देवी रुक्मिणी होती है, माँ लक्ष्मी होती है। तो क्योंकि जगन्नाथपुरी में जगन्नाथ जी जो हैं वो जगत के नाथ हैं और उनको पालनहार के रूप में यहाँ पर संस्थापित किया गया है, तो यहाँ पर जो उनकी अर्धांगिनी है वो माँ लक्ष्मी है, जो कि रुक्मिणी है, माँ लक्ष्मी है। और यहाँ पर देवी रुक्मिणी जो कि द्वापर युग में श्री कृष्ण की अर्धांगिनी थी, उनका भी यहाँ पर पूजा उपासना होती है और रुक्मिणी हरण एकादशी के दिन यहाँ पर उनका भी पूजा होता है। लेकिन श्री राधा जी के साथ ऐसा कोई मंदिर के अंदर कोई भी रिचुअल्स नहीं होता। जैसा मैंने कहा, क्योंकि जगन्नाथ जी जो हैं वो पालनहार हैं, लेकिन फिर भी जो भक्त आते हैं वो जो राधा कृष्ण से प्रेम करते हैं, जो कि खासकर इस्कॉन के भक्त होते हैं या फिर दूसरे जगह से आते हैं जो इस्कॉन के तो भक्त नहीं होते लेकिन राधा कृष्ण को मानते हैं, उनके लिए जगन्नाथ जी बहुत महत्व रखते हैं। क्योंकि उनके लिए जगन्नाथ जी जो हैं वो राधा और कृष्ण का मिलित सम्मिलित रूप है। मतलब जो जगन्नाथ जी हैं वो राधा है, वो कृष्ण भी है। वो जगन्नाथ जी को राधा और कृष्ण दोनों के रूप में देखते हैं। और फिर आप कहेंगे आपने तो कहा कि राधा जी की उपासना नहीं होती। जी बिल्कुल, जो पूरी जब मंदिर संस्थापित हुआ था, जब से जगन्नाथ जी की उपासना शुरू हुई है, तब तक जब तक कि जयदेव जी ने गीत गोविंद नहीं लिखा था। राधा जी की वर्णन जो है, जो भी गीता पढ़ते हैं या फिर महाभारत के रूप में जिनको भी सम्यक जानकारी होगी उनको पता होगा कि इन दोनों महाकाव्यों में, महाग्रंथों में राधा जी का वर्णन कहीं भी नहीं है, ना महाभारत में है और ना ही भगवत गीता में है। जो कि हिंदू धर्म के जो हमारे मंदिर होते हैं, विष्णु भगवान को समर्पित जो मंदिर होते हैं, वहाँ पर इन दोनों किताबों की बहुत मान्यताएं होती है। तो उस हिसाब से जगन्नाथपुरी में राधा जी का कोई उतना अस्तित्व नहीं था, वो नहीं मानते जो पूजा पंडा होते थे, क्योंकि उनके लिए राधा कुछ नहीं था। राधा एक काल्पनिक चित्र है, काल्पनिक चरित्र थे, इसलिए वो राधा को नहीं मानते। इसलिए जो राधा कृष्ण का प्रेम है उन चीज़ों को जगन्नाथ मंदिर में कोई भी स्थान नहीं दिया गया था। तो फिर आता है कि जगन्नाथ जी जो कि राधा कृष्ण के सम्मिलित स्वरूप है वो किस तरीके से प्रकट हुए और जो भक्त राधा कृष्ण को मानते हैं वो क्यों मानते हैं। इसकी शुरुआत हुई जयदेव जी से, जो कि मतलब आप सबको जानते होंगे उनको कि वो गीत गोविंद के रचयिता हैं। और जब उन्होंने लिखा था गीत गोविंद, और गीत गोविंद महाकाव्य जो है वो राधा और कृष्ण की प्रेम से लिखा गया है, मतलब उनके प्रेम को दर्शाता है। जब उन्होंने इस काव्य को लिखा और उनकी पत्नी और एक उनकी बांधवी थी, एक दोस्त थी, जिनको कि नृत्य के रूप में मंदिर में प्रस्तुत करते हैं। जो भी गीत गोविंद के जानते हैं, उसका पद्यावली जानते हैं, उसका जो रस है वो श्रृंगार रस है। मतलब तब जब वो प्रचलित हुआ था लोगों को ये अश्लील लगा कि राधा और कृष्ण, क्योंकि लोगों के लिए राधा एक काल्पनिक चरित्र थी, जो कृष्ण की जो अर्धांगिनी थी वो रुक्मणी है, महालक्ष्मी है, राधा जी मतलब राधा जी का कोई अस्तित्व नहीं था। तो उन्होंने इस चीज़ को विरोध करना शुरू कर दिया कि एक काल्पनिक चरित्र लेकर, क्योंकि जगन्नाथ जी श्री कृष्ण जी के अवतार हैं, अवतारी हैं, वो तो अवतार नहीं है लेकिन वो भगवान विष्णु हैं, तो श्री कृष्ण जी भगवान विष्णु के एक अवतार हैं। तो इस चीज़ को राधा नाम के काल्पनिक चरित्र से भगवान विष्णु को कनेक्ट करना लोगों को रास नहीं आया। और मंदिर में जयदेव जी की जो गीत गोविंद थी उसको बैन कर दिया गया, मतलब लोगों के विरोध के बाद इसको बैन कर दिया गया क्योंकि लोगों की नज़र में वो अश्लील था। और मैंने भी कुछ गीत गोविंद के कुछ पंक्तियाँ पढ़े हैं, अगर आप संस्कृत के जानकार हैं तो शायद वो आपको अश्लील लगे, लेकिन जयदेव जी के हिसाब से वो उनके मन की बात थी और, और वो उसी शब्द से वो राधा कृष्ण के जो प्रेम है, जो शाश्वत प्रेम है, उसको दिखाना चाहते थे। खैर उनका तो बहुत विरोध हुआ उनका काव्य को और मंदिर में मतलब प्रस्तुत करने की और उनके पत्नी को, उनके दोस्त को ये सब करने के, नृत्य के माध्यम से उसको प्रस्तुत करने की अनुमति नहीं थी, लोगों का भारी विरोध हुआ। तो लेकिन जब जयदेव जी के गीत गोविंद के बाद और एक जो ग्रंथावली थी वो वहाँ पर भगवान जी को सुनाई गई। तो जो पंडा लोग थे, जो जगन्नाथ जी के साथ बहुत समय बिताते हैं, उनको ऐसा लगा कि भगवान जी रात को सो नहीं पा रहे। जहाँ पर गीत गोविंद कहीं और सुनाई दे रहा है, मंदिर से निकलकर वो बाहर जा रहे हैं रात को। तो तभी लोगों को मतलब ये शायद लगा कि जयदेव जी के गीत गोविंद को मंदिर में बयान करके उन्होंने कुछ गलत किया है। और एक बात तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम तब हो गई जब कुछ लोगों ने देखा कि मंदिर में खून के धब्बे होते थे, मतलब कोई किसी के कोई चोट लगी है, खून का धब्बा है। और तब पता चला कि कोई एक व्यापारी की पत्नी थी, वो गीत गोविंद गा रही थी अपने बगीचे में, बैंगन का बगीचा था, और वो गीत गोविंद सुनने के लिए वो उनके पीछे चले गए थे और उनके पैरों में कांटा चुभा था और उसी पैर से वो मंदिर में जब प्रवेश करते हैं तो खून के धब्बे, ऐसा कहा जाता है। तो कहानी होती है, अगर आप विश्वास करें तो भगवान है, नहीं करें तो कहानी है, मैं हमेशा कहती हूँ। और, और कुछ दिन पहले वही जो व्यापारी की पत्नी थी उसने आके मंदिर में ये अभियोग किया था, ये कंप्लेन की थी कि आपसे मंदिर से कोई हर रोज जाता है और मेरी बैंगन के क्यारी से मतलब उसको ख़राब करके चला आता है। मतलब अगर आप बैंगन की छोटे से बैंगन की क्यारी में चलेंगे तो ख़राब ही होगा, तो आपके मंदिर से कोई जाता है उसको ख़राब करके आ जाता है और मुझे हर जाना चाहिए। तो सब लोग आश्चर्य हुए कि मंदिर से कौन जाता है, कोई नहीं जाता। तो जिस दिन भगवान जी के पैर में कांटा चुभा था उसी दिन उन वो जो पाट पीताम्बरी पहनते हैं, उनका जो वस्त्र होता है वो वहाँ पर रह गया था। मतलब कांटे के जो बैंगन का कांटा होता है वहाँ पर मतलब तोड़ हो गया था, मतलब फट गया था और एक पीस वहाँ पर रह गया था। तो उसको लेके वो मंदिर में आई। मंदिर के आने के बाद तब पता चला कि ये तो जगन्नाथ जी का कपड़ा है। तब पता चला कि तुमने क्या, तुम हर रोज क्या करती हो कि भगवान तुम्हारे पीछे आते हैं। बोला कि मैं गीत गोविंद गाती हूँ, मैं राधा कृष्ण के जो श्रृंगार रस है उसको प्रेजेंट करती हूँ। तब जिन्होंने भी इसको बयान करवाया था, और क्योंकि राजा जी के पास कंप्लेन गया था इसलिए उसको बयान करवाया गया था। तो फिर वापस से इसको राजा जी के पास गए कि देखिए जयदेव जी का जो गाना जिसको हमने मंदिर में बयान करा है, जहाँ पर भी वो होता है जगन्नाथ जी रात को चले जाते हैं, तो आप ऐसा कीजिए जगन्नाथ जी को ये चॉइस करने की मतलब उनको दीजिए। अभी जो भगवान जी सुने और, और किसी पंडित का जो एक मतलब गीत था वो सुनाया जाता था, वो किताब दीजिए, जयदेव का किताब दीजिए। अगर राधा कृष्ण का प्रेम शाश्वत है तो जगन्नाथ जी ज़रूर उसको चुनेंगे। तो ऐसा ही हुआ, जगन्नाथ मंदिर के अंदर गीत गोविंद और वो दूसरा ग्रंथ जो है दोनों रख दिया गया था। और जगन्नाथ जी के हाथ पर जब मंदिर खुला, ऐसा कहा जाता है कि जगन्नाथ जी के जो हाथ है उस पर गीत गोविंद था और दूसरा जो ग्रंथ था वो नीचे था। तो तब से गीत गोविंद आज तक जगन्नाथ मंदिर में सुनाया जाता है। और क्योंकि जगन्नाथ जी ने स्वयं राधा और कृष्ण के प्रेम को स्वीकार किया है, उन्होंने राधा जी को काल्पनिक चरित्र नहीं माना है, तो उसी दिन से राधा जी का प्रचलन हुआ है, उनके अस्तित्व को स्वीकारा गया है श्री क्षेत्र में। लेकिन फिर भी वहाँ पर जगन्नाथ मंदिर में राधा जी की उपासना नहीं होती, वहाँ पर महालक्ष्मी उनकी अधिष्ठात्री हैं। और क्योंकि जैसा मैंने कहा कि वो पालनहार है, वो पालनहार के रूप में वहाँ पर होती है, तो उनकी जो अर्धांगिनी होती है वो पालनहारिणी होती है, और वो पालनहारिणी जो है वो महालक्ष्मी जी है। और उनके साथ अगर कोई दूसरा कोई है तो वो भूदेवी होती है। श्रीदेवी जो है वो लक्ष्मी है और उनके साथ होती है भूदेवी। और भूदेवी के बारे में मैं किसी और दिन आपको बताऊंगी कि वो कौन है। लेकिन मंदिर में राधा जी का उपासना नहीं होता। मंदिर में ज़रूर उस गीत गोविंद को पढ़ने की अनुमति दी गई, लेकिन राधा जी की उपासना की अनुमति नहीं दी गई, क्योंकि जो पंडा थे उन्होंने भले ही गीत गोविंद को अनुमति दी, लेकिन राधा जी को अभी भी वो काल्पनिक कथा की काल्पनिक चरित्र ही मानते हैं। और उनके प्रेशर में आके मतलब राजा जी ने कहा ठीक है गीत गोविंद तो ठीक थे, लेकिन राधा जी की उपासना जगन्नाथ मंदिर में नहीं होगी। सिर्फ जगन्नाथ मंदिर में नहीं, जहाँ पर भी भगवान विष्णु के अवतार जो हैं, जो पालनहार के रूप में हैं, वहाँ पर भगवान जी की जो अर्धांगिनी होंगी वो महालक्ष्मी होंगी, वो राधा कहीं पर नहीं होंगी। और जहाँ पर भी भगवान जी को प्रेम के स्वरूप में पूजा किया जाता है, वृंदावन हो गया, इस्कॉन हो गया, और जहाँ पर राधा माधव मंदिर है, या फिर और भी बहुत सारे ग्राम में मंदिर होते हैं जो कि राधा कृष्ण के प्रेम को मतलब प्रस्तुत करते हैं, वो जगह वहाँ पर राधा जी श्री कृष्ण जी का आधा होती है। आधा और अर्धांगिनी में फर्क होता है। आधा जो होता है वो सखी होती है, अर्धांगिनी जो होती है वो पत्नी होती है। तो यही कारण है कि JAGANNATH TEMPLE me RADHA RANI ji को नहीं स्वीकारा गया है, क्योंकि आज भी बहुत सारे लोगों के लिए वो काल्पनिक चरित्र हैं। लेकिन जो भी राधा कृष्ण के प्रेम को मानते हैं उनके लिए जगन्नाथ क्षेत्र एक, एक मतलब प्रमुख स्थान है, क्योंकि चैतन्य जी हो गए, या फिर जैसा मैंने कहा कि और भी बहुत सारे लोग हैं जो श्री कृष्ण राधा जी को मानते हैं, यहाँ पर आते हैं, क्योंकि उनके लिए जगन्नाथ जी जो है राधा और कृष्ण का सम्मिलित रूप है। और तो खैर ये थी आज की वीडियो, छोटी सी वीडियो। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली।